दोस्तो अपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर लें और बगल वाले घंटे को भी दबादें क्योंकि हम लाते रहते हैं नए-ने बिजनिस आइडियाज और नए नी जैनकारी के वाला के लिए आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा पेपर बैक बनाने के बिजनस के बारे में इस वीडियो में आपको ये भी बताऊंगा कि आपको इस बिजनस के लिए क्या लाइसेंस लेने होंगे और इस बिजनस के लिए मशीन और राव मेटरियल आप कहां से खई सकते हैं तो यह दिखानेiges वीडियो के साथ अभी तक अगर आपने इस चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो आप इस चैनल को सबस्क्राइब कर लेजे और साथ में लगे बेल नोकिफिकेशन क subsidy को भी क्लिक दोस्तों जैसे आप सब जानते हैं कि प्लास्τικ बैक्स हमारे परयावरन scope के लिए काफी नुकसान दायक होते हैं और इन प्लास्τικ बैक्स में तो कई राजियों में बैन भी लग गया है तो ऐसे में पेपर बैक बनाने का बिजनस एक फायदे वाला बिजनस हो सकता है पेपर बैक्स देखने में काफी सुन्दर लगते हैं बड़े स्टोर्स, गिफ्ट शॉप्स और मॉल्स में तो पेपर बैक्स का परियोग काफी समय से हो रहा है आप इस बिजनस को घर से भी शुरू कर सकते हैं इस बिजनस के लिए आपको कम से कम 300 स्क्वेर फीट जगा की ज़रूत पड़ेगी चलिए जान लेता हैं कि पेपर बैक बिजनस को शुरू करने के लिए आपको क्या business registrations और licenses की जरूत पड़ेगी सबसे पहले आप अपनी company का legal structure decide कर लें जैसे कि क्या आप ये business अकेला करना चाते हैं या partnership में उसके बाद आप local authority से trade license ले लें आपको उद्योग अधार भी इस business के लिए लेना होगा उद्योग अधार का फाइदा ये होता है कि इसकी बदौलत आप सरकार से विभिन schemes के अंतरगत loan भी प्राप्ट कर सकते हैं tax के लिए आपको GST registration कराना भी ज़रूरी होता है paperback के business में raw material के लिए आपको सफेर और रंगीन paper rolls flexo color, polymer stereo, strings और gond की ज़रुत पड़ती है paperbacks बना सकते हैं business को शुरू करने के लिए आपको कम से कम 5 लाग का investment करना होगा अगर आप machine के साथ इस business को कर रहे हैं अगर आप इन paperbacks को बिना machine के बनाना चाहते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं ऐसे में आप इस business को बहुत कम investment में start कर सकते हैं अगर आप बिना मशीन के इस बिजनस को स्टार्ट करते हैं तो आप ज़्यादा पेपर बैक्स नहीं बना पाएंगे जो आपको इस बिजनस को ग्रो करने में रुकाफने पैदा करेगा पेपर बैक्स के साइजिस की बात करें तो ये bags बहुत अलग-लग sizes में market में बिखते हैं शुरुवात में आप उनी paper sizes को बनाएं जो market में काफ़े popular होते हैं चलिए paper bags बनाने की process के बारे में जान लेते हैं सबसे बहले machine की मदद से paper को अलग-लग sizes में काटा जाता है pressing machine से gaunt को paper में लगा कर press किया जाता है उसके बाद printers की help से printing की जाती है paper bags में paper bags में punching से hole किया जाते हैं और उन holes में strings को डाल दिया जाता है machine के दोबारा दोस्तों ये सब steps machine automatically करती है तो इस तरह से आपके paper bags त्यार हो जाते हैं चलिए कुछ demos देख लेते हैं automatic machines के जिनके prices इस machine से कुछ ज्यादा है आपके जाते हैं झाल झाल इंडिंग और मार्केटिंग के बात करें तो आप जो पेपर बैक्स बनाएं वो देखने में सुन्दर लगने चाहिए चुकि मार्केट में जो दिखता है वही बिखता है आप अपने पेपर बैक्स को सेल करने के लिए मोल्स, गिफ शॉप्स, कपड़ों की दुकानों को कॉंटक्ट कर सकते हैं अपने पूड़क्स के लिए एक वेबसाइट बना लें आप अपने बिजनस को इंडिया मार्ट और ट्रेड इंडिया की वेबसाइट में लिस्ट भी कर सकते हैं तो दोस्तों ये थी इंफॉर्मिशन पेपर बैक्स बनाने के बिजनस के बारे में अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को शेयर कर दीजिए आप इस वीडियो में कमेंट करके मुझे बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी आप इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगली वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी तब तक के लिए जाए हिन